हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं digital payments का टॉपिक। Digital payments का क्या मतलब है? ऐसी ट्रांजैक्शंस जिसमें हम कैश रिसीव करते हैं या किसी को कैश पेमेंट करते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के थ्रू, पर यह सारा काम कैशलेस होता है। मान लीजिए मैंने मोबाइल का रिचार्ज ऑनलाइन करना है, तो मैं क्या करूंगा, मोबाइल और इंटरनेट का यूज करके मोबाइल रिचार्ज कर सकता हूं। अमाउंट मेरे अकाउंट में से कटकर कंपनी के अकाउंट में अमाउंट ऐड हो जाएगा। बिजली का बिल भरना है, अमाउंट मेरे अकाउंट में से कटकर बिजली वाले डिपार्टमेंट के अकाउंट में ऐड हो जाएगा। तो यही है डिजिटल पेमेंट। अदरवाइज अगर हम कैश पेमेंट की बात करें, मान लीजिए मुझे मोबाइल का रिचार्ज कराना है और मेरे पास मान लो कैश भी नहीं है हाथ में, मैं क्या करूंगा, बैंक में से कैश लेकर आऊंगा, दुकानदार के पास जाऊंगा, फिर वो मेरा रिचार्ज करने वाला है, फिर वो जो अमाउंट वो रिसीव करेगा वो अपने अकाउंट में भी जमा करने वाला है, जिसके लिए उसे बैंक भी जाना होगा। तो इस कैश के केस में क्या हुआ, टाइम देखो कितना लग गया, पर डिजिटल पेमेंट के केस के अंदर देखो हमारे पास स्पीड कितनी बढ़ जाती है, काम कितना जल्दी हो जाता है। दो मिनट के अंदर मेरा रिचार्ज हो जाएगा, दो मिनट के अंदर मैं बिजली का बिल भी भर सकता हूं। तो डिजिटल पेमेंट की फैसिलिटी लेने के लिए हमारे पास इंटरनेट की फैसिलिटी होनी चाहिए, प्लस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होनी चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंदर मोबाइल की बात करूं, कंप्यूटर की बात करूं या लैपटॉप की बात करूं, आप किसी भी रिसोर्स को यूज करके डिजिटल पेमेंट का फायदा ले सकते हैं। आजकल digital payments के लिए, डिजिटल कामों के लिए काफी सारी एप्लीकेशंस भी आ गई हैं, जिसको हम अपने मोबाइल में बहुत इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, उसको यूज भी कर सकते हैं। कुछ एप्लीकेशंस तो ऐसी भी हैं कि जिसके साथ हमको आधार कार्ड लिंक करना होता है। तो मतलब डिजिटल पेमेंट के केस के अंदर काम बहुत रिलायबल है, ट्रस्टेड काम है, ये कोई फेक काम नहीं हो सकता, काम बहुत स्पीड से भी हो जाता है। अब इंडिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिन्हें डिजिटल पेमेंट के बारे में नहीं पता है, तो उन लोगों को भी बेनिफिट मिल जाए, इसलिए हमारे प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने डिजिटल इंडिया के नेम से एक स्कीम भी लॉन्च की, जिसमें उन लोगों को फैसिलिटी दी गई है जो स्मार्टफोन और इंटरनेट यूज करना नहीं जानते हैं। आधार लिंक्ड डिजिटल पेमेंट एक ऐसी सर्विस लॉन्च की गई है कि जिसमें लोग आधार कार्ड के यूज करने से ही डिजिटल पेमेंट का फायदा ले सकते हैं। मतलब डिजिटल पेमेंट के केस के अंदर आपका बैंक अकाउंट लिंक होना चाहिए आपके आधार कार्ड के साथ या आपके मोबाइल नंबर के साथ।
अगर आपका आधार कार्ड या मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है तो आप इस फैसिलिटी का बेनिफिट लॉन्ग टर्म में और कहीं पर भी कैसे भी किसी भी सिचुएशन में ले सकते हो। तो Digital Payment का बेनिफिट लेने के लिए मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूं, हमारे पास इंटरनेट की फैसिलिटी और हमारे पास कोई ना कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होनी चाहिए। और आजकल बहुत सारी एप्लीकेशन ऐसी हैं जिसको हम अपने मोबाइल में भी डाउनलोड कर सकते हैं। बैंकों की भी काफी सारी एप्लीकेशंस ऐसी हैं, जैसे एसबीआई की योनो ऐप है, पीएनबी की भी ऐप है, काफी सारे बैंकों की ऐप्स हैं। उन एप्लीकेशंस को हम मोबाइल में डाउनलोड करके उसमें अपना डाटा फीड करके डिटेल्स फिल करके उस बेनिफिट को ले सकते हैं। Digital Payment के केस के अंदर एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करना बहुत इजी रहता है, बिल्कुल फास्ट मेथड रहता है। तो Digital Payments के कौन-कौन से मेथड है वो हम जान लेते हैं। जो सबसे पहला मेथड है वो है Banking Cards. Banking Cards के बारे में हम सब जानते हैं, debit card, credit card. Second है हमारा Aadhar Enabled Payment system, इसको हम बोलते हैं AEPS। इसी तरह से हमारा अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा, जिसको हम बोलते हैं USSD। आधार कार्ड वाली बात मैंने आपको अभी बताई थी। ये USSD क्या है? USSD के केस के अंदर आपको पता है कि कुछ मोबाइल के अंदर हम कोड डायल करते हैं, जैसे स्टार, बीच में नंबर फिल होता है, लास्ट में क्या लगाते हैं, हैश। तो इस प्रकार की फैसिलिटी हम आजकल बैंकिंग सिस्टम में या Digital Payment के केसेस में भी ले सकते हैं। इसको हम बोलते हैं USSD फैसिलिटी, जिसमें हम पहले स्टार लगाते हैं, बीच में कोई नंबर फिल करते हैं, लास्ट में हैश लगाते हैं। ये एसएमएस की फैसिलिटी के थ्रू हम इस सर्विस को बेनिफिट में ले सकते हैं। फोर्थ हमारा टॉपिक है E Wallet. E Wallet के बारे में आजकल हम जानते ही हैं। एप्लीकेशंस के बीच में E Wallet का ऑप्शन होता है, जिसके अंदर आप एक इलेक्ट्रॉनिक पर्स रख सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट रख सकते हैं, जिसमें आप अपना कैश रख सकते हो। अदरवाइज हमारे पास फिजिकल फॉर्म में एक वॉलेट होता है, पर्स होता है, जिसके अंदर हम कैश रखते हैं। ये इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट है जिसके अंदर आपका इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म के अंदर मनी रखी रहती है। फिर है हमारा यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, जिसको हम UPI बोलते हैं। आजकल आपने देखा है कि बहुत सारी जगहों पर हम जाते हैं तो लोग बोलते हैं कि UPI से पेमेंट कर दे, UPI से पेमेंट भेज देता हूं, तो ये वही UPI है। फिर बात आ रही है हमारी QR Code, इसको बोलते हैं quick response code. Quick response code आजकल हम सब आसपास देखते हैं, कहीं पर हम पेमेंट करने के लिए जाते हैं तो वहां पर एक कोड लगा होता है, बड़ा अजीब सा एक कुछ स्ट्रक्चर बना होता है, जिसके सामने जाके हम अपना मोबाइल स्कैन करते हैं। या ये वाला कोड आजकल आपने शेयर it की एप्लीकेशन में भी देखा होगा या कुछ दुकानों पे भी देखा होगा। कहीं पर आपने पेमेंट करनी है तो वहां पर एक पेटीएम का इतना बड़ा टैग लगा होता है जिसके ऊपर कोड होता है। हम वहां पर जाकर मोबाइल के अंदर अपना वो कोड स्कैन करते हैं और पेमेंट उस सामने वाले पर्सन के अकाउंट में ट्रांसफर हो जाती है। तो ये वही QR Code की हम बात कर रहे हैं। QR Code की फैसिलिटी कभी-कभी हम व्हाट्सएप पे भी लेते हैं। मान लीजिए मुझे अपना व्हाट्सएप मोबाइल पे मोबाइल से लैपटॉप पे एक्टिव करना है तो लैपटॉप पे क्या होगा, एक QR Code शो करेगा, फिर मैं मोबाइल से उस QR Code को स्कैन करूंगा, मेरी व्हाट्सएप मोबाइल से वहां पर भी सिस्टम में भी एक्टिवेट हो जाएगी। तो ये वही QR Code है जो पेमेंट की लेन देन में भी आजकल बहुत काम आने लगा है, बहुत सेफ सिस्टम है ये। फिर हमारी बात आ रही है Internet banking की। Internet banking के बारे में आज हम सब जानते ही हैं। बैंकिंग की वेबसाइट पे गए, Internet banking हम एक्सेस कर सकते हैं, वहां से पेमेंट्स हम ले दे सकते हैं। फिर है mobile banking. Mobile banking के अंदर हम किसी पार्टिकुलर बैंक की एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं, उसके अंदर अपना सारा डाटा फीड करके रखते हैं, फिर कभी भी उस एप्लीकेशन को हम यूज करके एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट के अंदर या मोबाइल रिचार्ज करना है, कुछ और काम है तो वो हम उसके थ्रू कर सकते हैं। Internet banking के अंदर क्या हम बैंक की वेबसाइट का यूज करते हैं, जबकि mobile banking के अंदर हम उस पार्टिकुलर बैंक की एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखते हैं, डाटा हमारा फीड रहता है और उस एप्लीकेशन को हम कंटिन्यू यूज करते रहते हैं जब जब हमें जरूरत होती है। ये था हमारा Digital Payments का टॉपिक। नेक्स्ट वीडियो से इन सारे टॉपिक्स को हम बहुत अच्छे से डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियोस में। तो यहां तक का टॉपिक देखने के लिए आपका धन्यवाद।